नमस्कार इनकी अंतह क्रियाओं का जीवन में क्या प्रभाव होता है तथा इसका किस तरह से उप्योग किया जाना चाहिए के विशे में चर्चा की जाती है। जानकार सरजन अवश्य शिक्षक की महत्वा कांक्षी उप्लप्थी योजना हो सकती है और उसके व्यभारिक उप्योग को संभव बनाना चात्रों के जीवन को इस तरह से अनुकूलित करना कि वो परियावरण के प्रती सचेत तथा जागरत हो सके। परियावरण शिक्षा तीन आयामों पर निर्धारित है। परियावरण अध्यान विशेच्षेत्र, परियावरण अध्यान के माध्यम तथा परियावरण सनरक्षन के माध्यम। हम इन तीनों के विशय में जानते हैं, तब ही इसका समवर्धन सुनिश्चित किया जा सकता है। विशय शेत्रों पर चर्चा करते हुए, हम जानते हैं कि स्वयम परियावरण, अर्थात, भौतिक, सामाजिक, जैविक घटक, जिन में वर्षा, धूप, वायू, सम्मिलित हैं, तथा समाज के अन्य रूप सम्मिलित हैं। जिनके विशय में परियावरण अध्यान में चर्चा की जाती है, तथा इनका समवर्धन, आवश्यक, तथा सुनिश्चित किया जाता है। परियावरण अध्यान के माध्यम, शिक्षक का प्रभाव, शिक्षा का प्रभाव, चुकि विद्यार्थी अपने जीवन का अमूले समय शिक्षक एवं शिक्षा के साथ व्यतीत करता है, उसका प्रभाव सुनिश्चित करता है कि परियावरण अध्यान के माध्यम को किस प्रियावरन सनरक्षन के माध्यमों के वारे में जानते हैं परियावरन ये गुणों को अपने जीवन में अंगरीकृत करना परियावरन सनरक्षन का प्रमुख माध्यम है जैसे ही चात्र इन गुणों को जीवन में उतारता है वा परियावरन की प्रती सचेत होता है तथा प्राक्रतिक संरक्षन में अपने जीवन में कोई चूक नहीं करता परियावरन सनरक्षन एवं प्रबंध आदतों का विकास करना जिस तरह से परियावरन शिक्षा दी जाती से संबंधित कारेवों के आयोजन से परियावरन संरक्षन के माध्यम सुनिश्चित किये जाते हैं। ये सभी कारिक्रम या जन्जागुरुकता अभियान या सांस्कृतिक कारिक्रम परियावरण के प्रती सचेत करते हैं तथा सामुदाइक भागिधारी को बढ़ाते हैं। परियावरण सनरक्षन के लिए समवेदन एवं जिग्यासा उत्पन करना भी परियावरण सनरक्षन का माध्यम है, जो परियावरण सनरक्षन को सुनिश्चित करता है। अब इन तीनों के अलावा, शात्रों के लिए पर्यावरण अध्यान में सम्वर्धन हेतु कही सुधारात्मक उपाई किये जाने आवश्यक हैं। स्वर्यावरन शिक्षा एक पक्षिय शिक्षा विधी नहीं है, इसमें शिक्षक, शात्र तथा शिक्षन प्रक्रिया का सम्मिलित रूप देखा जाता है, इसलिए आवश्यक है कि सभी आयामों पर परियावरन अध्यान में समवर्धन हेतु सुधारात्मक उपाय किये जाए सरुपर्थाम हम शिक्षकों की शिक्षन प्रक्रिया को सुधारने और अपने अनुमानों और निशकर्षों की जाच करने के लिए कारवाही करना शिक्षक का प्रमुक कारे होना चाहिए शिक्षकों को निर्मानात्मक आकलन के व्यभारिक संपर्क में लाना भी आवश्यक है जिससे शिक्षक जान सकें कि परियावरन शिक्षक के मूल्यों को किस हद तक शात्रों ने प्राप्त किया है तथा कहां रिक्तता है तथा शात्र किस तरह उसको पूर्ण कर सकते है अतह निर्मानात्मक आकलन या रचनात्मक आकलन का विवहारिक संपर्क में लाना बहुत आवश्यक है शिक्षकों को यह ज्ञान प्राप्त करना कि रचनात्मक मूल्यांकन किस प्रकार किया जाए तथा इसके लिए सुधारात्मक अनुदेशन किस तरह बनाए जाए यह निर्मानात्मक आकलन के व्यवहारिक रूप में लाने से ही संभव होता है इसके अतरिक्त औपचारिक शिक्षा के छेतर में शैक्षणिक, शिक्षन सामगरी और सहायता का विकास करना भी आवश्यक है जो परियावरन शिक्षा को पूर्ण कर सके अधिक से अधिक प्राक्रतिक सहायता देना या प्रक्रतिक के करीब लाना परियावरन शिक्षा का प्रमुक उद्देश है इसके बाद स्मृती इस्तर, बोध इस्तर तथा चिंतन इस्तर को भी सुनिश्चित करना आवश्यक है तीनों अस्तरों पर छात्रों का विकास नुद सुनिश्चित करना आवश्यक है जो परियावरण शिक्षा के उद्देशों को पूर्ण करता है मौजूदा शिक्षणिक, वैज्ञानिक, अनुसंधान, संस्थानों के माध्यम से परियावरण संबंधी शिक्षा का प्रचार करना भी आवश्यक है जो इसके संवर्धन का मुख्य उपकरण हो सकता है परियावरण संबंधी शिक्षा में प्रशिक्षन और मानव शक्ती का विकास सुनिश्चित करना और परियावरण के परिरक्षन और सनरक्षन के लिए लोगों को जागरुक बनाना भी शिक्षा के संवर्धन में आवश्यक है अब हम छात्रों की शिक्षन पद्यती में समवर्धन के विशे में बात करते हैं। चिंतल शील हो सकें। चिंतन शील होने के लिए छात्रों का सहयोग करना भी आवश्यक है। शिक्षक को सुनिक्षित करना चाहिए कि वे शिक्षन प्रत्क्रिया के प्रती इतने सजक हैं कि छात्र जागरत हो सकें। इसकी अतरिक्त प्रश्न उठाने की शम्ता वा उनका उत् उर्जा के नए स्द्रोतों के बारे में जानकारी दी गई है तो छात्रों को उसके विशे में परिकल्पनाय बनाने की शम्ता का विकास करना भी शिक्षक का प्रभुक उत्देश्च है। की चर्चा की जानी चाहिए, तथा शात्रों को इस तरह के प्रोजेक्ट या घर कारे दिये जाने चाहिए, जिसमें वो सौर उर्जा का उप्योग कर कुछ नए मॉडल बना सकें, जिससे शात्रों में सौर उर्जा के प्रतिचेतना, जागरती एवं समझ विक्सित हो सकें। तो उसके व्यवहारिक परिणाम को समझने तथा उसके प्रतिचन चेतना को जागरत करने की समझ भी विक्सित करनी चाहिए, जिसमें छात्रों को अधिकतम रूप से सौन्दर्यात्मक मूल्यों को पहचानना तथा अवलोकन करने की शम्ता को विक्सित किया जा सके। अब हम शिक्षन प्रक्रिया में किस तरह समवर्धन किया जा सकता है इस पर बात करते हैं। शिक्षन प्रक्रिया भी शिक्षक और शिक्षार्थी के बाद तीसरी प्रमुक आयाम हैं जिसमें की समवर्धन की आवश्यकता है। शिक्षन प्रक्रिया में परियावरण अध्यन मात्रिक विशय नहीं, अपतु जीवन जीने की समग्र शैली के रूप में पढ़ाया जाना चाहिए। परियावरण शिक्षन में आवश्यक है कि अधिक से अधिक प्रायोगिक कारियों पर जोड़ दिया जाए, बच्चों में सौंदर्यात्मक मूलियों को विक्सित किया जाए, परियावरण को समझने तथा उसको समुचित रूप से आगे बढ़ाने, समवर्धन करने तथा सनर करने की शैलियों का विकास किया जाए, अपने परिवेश से संबंधित प्राकृतिक जानकारियों और प्राकृतिक परिस्थिती की भी समझ पैदा की जाए, जिससे छात्र अपने आसपास के परियावरण तरह परिवेश के प्रति सजग हो सकें, तथा यह जान सकें कि प्र संरक्षन कर सके, इसके अतिरिक्त, जानकारी के संकलन, उसको व्यवस्थित करने के अंकन, तथा संबंदी शमताओं का विकास करना भी छात्रों के लिए आवश्चक है, तथ्यों एवं जानकारियों में आपसी संबंद देख पाने की शमताओं का विकास करना भी आवश्चक उदहरन के रूप में संकटापन जानवर या समाप्त हो चुके जानवरों की सुची बनाना तथा उनके पीछे क्या कारण है यह जानना छातरों की इस शम्टा को विक्सित करता है अब हम मूल्यांकन में संबर्धन को जानते हैं, चुंकि मूल्यांकन प्रक्रिया शिक्षन अधिगम प्रक्रिया का एक प्रमुख अंग है, इसलिए मूल्यांकन में भी परियावरन शिक्षा के संदर्व में संबर्धन आवश्यक है मूल्यांकन पैन और पेपर की परिक्षा के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है परंदो हमेशा यह आवश्यक नहीं है कि पैन और पेपर की परिक्षा ही परियावरन शिक्षा के मूल्यांकन का प्रमुक अंग हो इसके अतिरिक्त याददाश से दोराना, परिकल्पना और निश्पादन करना, खोली पुस्तक वाली परीक्षा भी निश्पत्ती परीक्षणों के लिए उपयोग में लाई जा सकती है निबंध लेखन, प्रश्णों के मौखिक उत्तर तथा परियावरण पर चर्चा को भी मूल्यांकन का अंग बनाया जाता है इसके अतिरिक्त प्रदर्शन, छात्रद्वारा तैयार किये गई गीत, व्यक्तिगत कीर्तिमान या किसी नाटक की रचना और अभिने करना भी मूल्यांकन का प्रमुक अंग है परियावरण शिक्षा में मूल्यांकन को अधिक प्रायोगिक बनाने के लिए छात्रों में मूल्यों को विक्सित करने के लिए आवश्यक है कि छात्रों का मूल्यांकन समय समय पर भ्रमन, नाटक, रचना, आधिके आधार पर किया जाए तथा शात्रों में या मूले विक्सित किये जाएं जिससे वो परियावरण के संरक्षन एवं संवर्धन के प्रति सचेत हो सके अब हम अन्य संवर्धन क्रियाओं के बारे में चर्चा करते हैं अन्य संवर्धन क्रियाओं में परियावरण सुधार के लिए संकल्प लेना सरवाधिक आवश्यक है, जल की कमी या सौर उर्जा के नवीनी करण के नए उप्योग या किसी भी तरह के वायू प्रदूशन या भूमी प्रदूशन के बारे में चर्चा करना, केवल चर्चा त संकल्प लेना परियावरण सुधार के संकल्प के प्रती निष्ठा रखना परियावरण शिक्षा का प्रमुक अंग होता है, तथा संवर्धन के लिए अति आवश्यक क्रिया है, इसके अलावा जन जागरुकता, जिसमें जन भागीदारी, सामुदाइक भागीदारी, छा सह शिक्षकों, सह पाठियों, तथा पालकों की सम्मिलित रूप से जागरुकता को पैदा करना, तथा उनकी भागीदारी को सुनिष्चित करना भी संवर्धन के लिए अवश्यक है, परियावरण सुरक्षा संबंधी नियम एवं कानूनों को जानना, तथा उनका अनुप पालन करना भी संवर्धन में सहयोगी होता है, परियावरण और गैर सरकारी संगठनों की भागीदारी तथा उनके साथ कारे करना, शिक्षकों का छात्रों का गैर सरकारी संगठों से जुड़ना भी परियावरण शिक्षा के लिए संवर्धन के रूप में इकती आवश्य सामुदाइक भागीदारी को सुनिश्चित करना तथा इस तरह के कारिक्रम आयोजित करना जिससे सामुदाइक भागीदारी को बढ़ावा मिल सके परियावरन शिक्षा में समवर्धन की प्रमुक इकाई हो सकता है। अपचारिक रूप से परियावरन शिक्षा का प्रमुक अंग हैं तथा इस तरह से परियावरन शिक्षा के समवर्धन में इन नीतियों में परिवर्धन करके परियावरन शिक्षा को बढ़ाया जा सकता है तथा मूल रूप से एकीकरत कर परियावरन के साथ शिक्षा को उपचारिक शिक्षा के कारिक्रमों के साथ चलाकर परियावरन शिक्षा के प्रमुक उद्धिश्य प्राप्त किये जा सकते हैं। उत्तरदायत्व निभाने का संकल्प तथा आध्यात्मिक बुद्धी को बढ़ावा देना जो की सौंदर्यात्मक मूल्यों के पहचान करने तथा उनको बनाये रखने के लिए छात्रों को निर्देशित करती है। परिवर्तिन करके लागू करना परियावरन शिक्षा के उद्देशों की पूर्ती में सम्मिलित किया जा सकता है। जैसे स्वेक्षाचारी उपागम इसको और्टोक्रेटिक अप्रोच भी कहा जाता है। स्वेक्षाचारी उपागम में छात्र को स्वेयम कुछ करने के लिए प्रेरित करना तथा या अवलोकन करना कि क्या छात्र अपने द्वारा बनाये हुए कारिक्रम पर चल रहा है। क्या छात्र पर्यावरंड की शिक्षा से प्राप्त जानकारियों का जीवन में सही तरीके से उप्योग कर रहा है। आवश्यक है। दूसरा है प्रजातांत्रिक उपागम जो डेमोक्रेटिक अप्रोच कहलाते हैं जिसमें छात्र अपने सहपाठियों, सहशिक्षकों तथा पालकों या समुदाय की मदद से पर्यावरंड के प्रतीजागरूपता के कुछ कारिय करना चाहता है या कुछ कारिय दिये जाते ह प्रजातांत्रिक उपागम ना केवल छात्र की सहबागिता को बताते हैं जबकि नेतरत्व के लक्षन तथा उसकी कारे करने की शमता एवं अबलोकन को भी प्रदर्शित करते हैं उसने क्या सीखा है तथा वह किस तरह से सीख रहा है यह भी इन उपागमों द्वारा ज्या इस तरह शिक्षण उपागम के समवर्धन करके परियावरण के प्रती छात्रों को प्रजातांत्रिक रूप से आगे बढ़ने की प्रेणा दी जा सकती है अहस्तशेपी उपागम में छात्रों के कार किये हुए कारियों में बिना किसी हस्तशेप के उनको स्वतंतरता भागिता को सुनिश्चित करने तथा मूल्यांकन करने के काम आता है तथा गतिशील उपागम जो निरंतर हो रहे परिवर्तनों के बारे में बात करता है जिस तरह सतत एवं व्यापक मूल्यांकन छात्रों के चहुमुखी विकास को सुनिश्चित करने के लिए अपनाया ग सहभागिता याद प्रजातांत्रिक तरीके से परियावरणी अध्यन से प्राप्त अनुदेशों को अपनी जीवन में सम्मिलित किया है। इस तरह परियावरण शिक्षा के लिए बनाए गए कार्टून या उनके द्वारा लिखे गए निभंध आदी उनके अंदर परियावरण शिक्षा से आए परिवर्तनों को परिलक्षित करते हैं। परियावरण शिक्षा के उद्देश ये पूर्ण हुए हैं और अगर नहीं हुए हैं तो उसके पीछे कारण क्या हैं तथा उन्हें किस तरह दूर किया जा सकता है। परियावरण में विशेश योगदान को राज्य तथा राश्ट्री इस्तर पर सम्मानित किया जाना आवश्यक है। इसके अतरिक्त परियावरण के प्रती जन्चेतना पैदा किया जाना तथा परियावरण संरक्षन योजनाओं का कारिया अन्वयन करना समवर्धन की एक प्रमुख कड़ी है। वर्तमान शिक्षा पद्यती में शैक्षनिक परिवर्तन होने के साथ, परियावरण समस्याओं के बारे में बालक को सम्यग्यान होना चाहिए, तथा समाज के सभी वर्गों वविश्व के सभी देशों को इस कारे के प्रती रुची दिखानी चाहिए, इस दिशा में सुधार आत्मक कदम बढ़ाने चाहिए यही समवर्धन करने की प्रक्रिया का प्रमुक हिस्सा हैं। उन्हें पुरस्कृत किया जाना भी प्रियावरन शिक्षा के समवर्धन की प्रमुक माध्यम हो सकता है। प्रियावरन शिक्षा को मुद्रित किया जाना तथा वेबसाइट और मीडिया के माध्यम से प्रदर्शित किया जाना आवश्यक है। इसके लिए कुछ अभ्यान चलाए जाने जरूरी हैं जिससे संबंदिच शित्रों में बाहर शिक्षा और अनुभवात्मक शिक्षा को सम्मिलित किया जा सके। इस तरह पर्यावरन शिक्षा के लिए समाज के हर वर्ग का सहयोग आवश्यक है। हमने अपनी परिचर्चा में जाना कि पर्यावरन शिक्षा में किस तरह समवर्धन आवश्यक है और इसके क्या उपागम है। परियावरंण शिक्षा एक पक्षिय शिक्षा नहीं है अतः शिक्षा, शिक्षार्थी तथा शिक्षन प्रक्रिया इसमें तीनों का समागम तथा सम्मिलित रूप से प्रयास आवश्यक है हमने जाना कि परियावरण शिक्षा के उपागम किस तरह से परियावरण शिक्षा के संबर्धन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, तथा किन परिवर्तनों के आधार पर हम परियावरण शिक्षा को संबर्धित रूप से हमारे देश के लिए लागू कर सकते हैं। हम किस तरह परियावरण शिक्षा में सम्वेदन शीलता, जानकारी तथा संरक्षन के प्रती जन्चेतना को सम्मिलित कर सकते हैं। किन उपागमों के द्वारा हम परियावरण शिक्षा को संतुलित रूप से संबंधित अभ्यासों में भागीदारी के साथ छिर स्थाई बना सकते हैं। आज इस परिचर्चा को यहीं समाप्त करते हैं। किसी और कारिक्रम में मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।